हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल निशी एवर ग्रीन टोपिक्स फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने वाली हूँ लो बीपी को 30 सेगंड के अंदर कैसे नौर्मल किया जाए फ्रेंड्स लो बीपी सभी की प्रोब्लम बना हुआ है इसलिए फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगे लो बीपी कैसे जल से जल आराम मिल सके फ्रेंड्स नंबर वन है आप क्या करिए एक गिलास पानी लीजे और उसमें एक चमच नमक मिला लीजे फ्रेंड्स जब भी आपका बीपी लो हो आप उसको तुरंस पी लीजे इससे क्या होगा आपका बीपी एकदम नो नमबर टू टिप्स हैं वी पिलो नॉर्मल करने की तीस सेकंड के अंदर यह नॉर्मल हो जाएगा और मेरी वीडियो अंतर देखें फ्रेंट्स आपको कोल्डिंग सभी कहां से मिल जाती हैं घर घर में और कहीं आप बाहर भी है तो भी आसानी से उपलब्द हो जाती हैं फ्र कोफी तीस सेकंड के अंदर नॉर्मल हो जाएगा फ्रेंट्स नेक्स्ट टिप्स हैं मेरी आप क्या करिएगा कोफी होती है सभी के घर में मुझनी मिल जाती है और नहीं मिलती तो आप आसानी से बाजार से उपलब्द कर सकते हैं फ्रेंट्स आप कोफी लेके आईए या को कोफी बना कर पी लीजिए उससे क्या होगा आपको तीस सेकंड के अंदर ही अराम मिलना सुरू हो जाएगा फ्रेंट्स नंबर फॉर्थ टिप्स है मेरी आप क्या करिए चाए सुबह के टाइम अगर आप चाई पीते हैं तो उसमें हलका सा नमक मिला लीजिए स्वाज नॉर्मल रहेगा फ्रेंट्स चोकलेट चोकलेट भी बहुत अच्छी चीज है वीपी नॉर्मल करने के लिए फ्रेंट्स आप चोकलेट खाईए उससे भी आपका वीपी नॉर्मल हो जाएगा और आप फ्रेंट्स अगर इन टिप्स को अपनाते हैं तो आपका वीपी जल स जल तीस सेकंड के अंदर ही नॉर्मल हो जाएगा ये मैं गारंटी देती हूँ और फ्रेंड अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट्स करना ना भुले अथार ट्रेंड आपको ये वीडियो रिचा करें तौई प्रेंड प्रेंड देंड